नमस्कार, आप देख रहे हैं TEJAL MEDIA और मैं हूं प्रेमाराम भादु। लोकसभा चुनाव की तैयारियों के नामांकन का टेंट यानी कैलाश चौधरी भाजपा प्रत्याशी के लोकसभा क्षेत्र बाड़मेर जैसलमेर जिला बालोतरा के नामांकन की सभा का टेंट आदर्श स्टेडियम बाड़मेर में लग रहा है। एक दिन बाद यानी कल 28 मार्च को कैलाश चौधरी भाजपा प्रत्याशी के तौर पर नामांकन सभा आदर्श स्टेडियम बाद अपना नामांकन प्रस्तुत करेंगे। आपको बता दें कि कैलाश चौधरी ने पहला चुनाव बायतू से लड़े, विधायक रहे, फिर लोकसभा में पहुंचे, केंद्र में मंत्री बने। अब दूसरी बार लोकसभा का प्रत्याशी कैलाश चौधरी को बनाया गया है। तमाम अटकलों और कयासों के बाद एक बार फिर कैलाश चौधरी को लोकसभा का प्रत्याशी बनाया है। आदर्श स्टेडियम की ताजा तस्वीरें हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। विशाल पंडाल रखा है और यहाँ हमने टेंट लगाने वालों से बात की है तो उन्होंने बताया है कि करीबन डेढ़ लाख लोगों के बैठने की व्यवस्था यहाँ हम कर रहे हैं। आपको बता दें कि कैलाश चौधरी को प्रत्याशी बनाने के बाद में तमाम भाग दौड़ हो रही है, पार्टियों के अंदर भगदड़ मची हुई है। बाड़मेर के निर्दलीय विधायक प्रियंका चौधरी के साथ समझौता हो गया है। कल इस सभा के अंदर मंच को साझा करेंगे। साथ ही संत जो है बाड़मेर जिले के, उनका समागम का कार्यक्रम पोकरण विधायक प्रतापपुरी जी ने कल तरातरा में रखा, जहां के के बिश्नोई और आ, केंद्रीय कृषि मंत्री कैलाश चौधरी स्वयं वहां पहुंचे थे। प्रतापपुरी जी भाजपा से जुड़े हुए हैं, तरातरा के मठाधीश हैं, पोकरण से विधायक हैं। ऐसे में जगरामपुरी जी सहित जिले भर के संत जो है आशीर्वाद देने के लिए कैलाश चौधरी की सभा में उपस्थित हो सकते हैं, ऐसी संभावनाएं जताई जा रही है। पावड़ा परिवार जो लंबे समय से जैसलमेर मोहनगढ़ का लालचंद जी मूलाराम जी और लालचंद जी की पुत्री प्रभा चौधरी सहित कई कांग्रेसी कल भाजपा में शामिल हो गए थे। लूणकरण बोथरा आज भाजपा में शामिल हो रहे हैं। अब आपको एक बता दें कि बाड़मेर के अंदर कांग्रेस प्रत्याशी को लगातार दो बार जीत मिली, तीसरी बार यानी इस बार के 2023 के चुनाव में पिचासी हजार से ज्यादा मत मिले। ये मत जो शहरी मत है, ज्यादातर भाजपा का ही वोट बैंक माना जाता है। लोग भी कहते थे भाजपा और शहर की कांग्रेस मिली हुई है। ये अब पता चलेगा, क्योंकि ये जो कांग्रेस प्रत्याशी को पिचासी हजार से ज्यादा मत मिले, ये भाजपा की ओर अब जाएगा। ऐसे में जो लोग कयास लगा रहे थे कैलाश चौधरी से लोग नाराज है, उनके मोदी जी के जो काम है समय पर धरातल पर नहीं उतरे, लेकिन भाजपा ने कमर कस ली है, सस्ते में छोड़ने वाली नहीं है। पर्दे के पीछे कई लोग अब भाजपाई होने के चक्कर में हैं, कई लोग जो है भाजपा के नेताओं के संपर्क में हैं। अब दल बदल अगले सप्ताह भर यह कार्यक्रम लगातार चलता रहेगा।
लेकिन दल बदल भाजपा में ही नहीं, कांग्रेस में भी हुआ। आरएलपी से ummedarambeniwal आए, कांग्रेस में उनको प्रत्याशी बनाया। आरएलपी और कांग्रेस के गठबंधन को कड़ी टक्कर देने के लिए भाजपाइयों ने कमर कस ली है। अब जो है जहां भी उनको वोट बैंक मिल रहा है, जहां भी बागी मिल रहा है, सबको भाजपा के रंग में रंगने में लगी हुई है भाजपा। आपको बता दें कि कैलाश चौधरी पूरी तरीके से इस क्षेत्र में सक्रिय हैं और सब लोगों को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। लोग जो है वो मानस बना रहे हैं, क्योंकि विधानसभा चुनाव में दो निर्दलीय विधायक जीते, पिछले तीन चार महीनों में सरकार में उनकी नहीं चल रही है, ये लगातार वो बोल रहे थे। ऐसे में barmerviधानसभा क्षेत्र में भी यही था, कैलाश चौधरी की चल रही है लेकिन यहाँ के निर्दलीय विधायक की नहीं चल रही है। समझौता हो गया है, मिलकर के काम करने का वादा किया है यहाँ के स्थानीय विधायक डॉक्टर प्रियंका चौधरी और कैलाश चौधरी ने। साथ ही आपने हैंडपंप प्रकरण के बारे में सुना होगा कि जहां हारे हुए भाजपा के प्रत्याशी स्वरूप सिंह खारा की अनुशंसा पर बीस हैंडपंप मिले, वहीं निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी को दो हैंडपंप थमा दिए गए। इससे नाराज होकर के रविंद्र सिंह भाटी ने कहीं न कहीं समर्थकों के अंदर रोष था, नाराजगी थी और चुनावी ताल उन्होंने ठोकी है। लोग चाहते हैं कि सरकार के साथ रहा जाए, सत्ता के साथ रहें ताकि काम होता रहे, क्योंकि ये विधानसभा में लोगों ने देख लिया कि विधानसभा चुनावों के अंदर हारे हुए प्रत्याशियों की ज्यादा चल रही है। जहां बाड़मेर के प्रत्याशी रहे भाजपा के दीपक कड़वासरा की बात है, भाजपा की रीति नीति के कार्यक्रम, सरकारी कार्यक्रमों में दीपक कड़वासरा को ही बुलाया जाता था। भले ही स्वरूप सिंह खारा हारे, बालाराम जी मूंड हारे, लेकिन सरकार की रीति और नीति के कार्यक्रमों में भाजपा की सरकार बन गई। भाजपा से जुड़े हुए लोगों को, पदाधिकारियों को और हारे हुए प्रत्याशियों को ही महत्व दिया जाता था। अब लोग धीरे धीरे मन बना रहे हैं कि मोदी सरकार की तीसरी बार वापसी हो रही है, राजस्थान में भजनलाल सरकार है भाजपा की। ऐसे में लोग धीरे धीरे कैलाश चौधरी की ओर मुड़ रहे हैं, जुड़ रहे हैं। जो दिखाई दे रहा है धरातल पर वैसा नहीं होकर के भाजपा का संगठन है, कैडर है, संघ से जुड़े हुए लोग हैं, पार्टी के कार्यकर्ता है, बड़े नेताओं के दौरे होंगे, मोदी जी की सभा हो सकती है। अब जो है लगातार भाजपा एक एक वोट तक पहुंचने का प्रयास कर रही है। चुनौती कड़ी हो सकती है, मगर भाजपा सस्ते में छोड़ने वाली नहीं है, एक एक कार्यकर्ता तक जा रही है। ऐसे में पिछले चौबीस घंटों से जो समय बदला है उससे लग रहा है कैलाश चौधरी बड़ी मजबूती के साथ वापसी कर रहे हैं। देखते रहिए TEJAL MEDIA। नमस्कार।